दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Onlytopstudy चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखने वाले हैं 14 अक्टूबर की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। देखिए दोस्तों, सबसे कम समय में सबसे ज़्यादा करंट अफेयर आपको regular basis Onlytopstudy channel पर मिल जाती है। अगर आप इस वीडियो का और बाकी की सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों आज ही चैनल के साथ में जुड़ जाइएगा। नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को भी ऑन रखिएगा ताकि आगे आने वाली सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आप सभी के पास पहुंचते रहे। किसी भी एग्जाम के लिए मास्टर PDF Download करनी है तो आप हमारी वेबसाइट या फिर व्हाट्सअप नंबर पर विजिट कर सकते हैं और लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर बताइएगा, दही का पीएच मान कितना होता है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, वीडियो के एंड में इसका आंसर आपको मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, हाल ही में किसने सेबी के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में कार्यभार संभाला है? सेबी यानी कि दोस्तों security exchange board of India, और इसके जो पूर्णकालिक सदस्य, अ, बने हैं दोस्तों वो बने हैं ए एन गोपाल कृष्ण दोस्तों, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। आप इनके यहाँ पर फोटो भी देख सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में किस राज्य ने भूमि रिकॉर्ड को डिजिटलाइज करने के लिए 46 करोड़ रुपए के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा आंध्र प्रदेश ने, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 2 का। ये आप लोग यहाँ पर मैप में भी देख सकते हैं। तीसरा क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में किस राज्य ने पहली बार मानसिक स्वास्थ्य और सामाजिक देखभाल नीति की घोषणा की है? मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? आ, बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया है दोस्तों, मेघालय। मेघालय को आप यहाँ पर मैप में देख सकते हैं। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह ने किस राज्य में लोकनायक जयप्रकाश नारायण की प्रतिमा का अनावरण किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है, पढ़ाने का तरीका पसंद आता है, तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और अपने सभी दोस्तों को, भाई बहन को, जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं उन तक वीडियो को ज़रूर शेयर कर दिया करें। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिहार, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 4 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा आता है, हाल ही में कहाँ फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप शुरू हुआ है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल उड़ीसा दोस्तों राइट आंसर रहेगा, यानी कि option C is the right answer. दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में वाडा एथलीट जैविक पासपोर्ट संगोष्ठी का शुभारंभ कहाँ हुआ है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है भाई ये क्वेश्चन भी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका नई दिल्ली में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 6 का।
अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने सीएसके एकेडमी का उद्घाटन किया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल महेंद्र सिंह धोनी ने, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर सेवन का। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में 2022 जापान ओपन पुरुष एकल खिताब किसने जीता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहने वाला है? बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया है, आ, टेलर फ्रिट्ज दोस्तों राइट आंसर रहेगा, यानी कि ऑप्शन दोस्तों ए राइट आंसर रहेगा आठवें क्वेश्चन का। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है कि हाल ही में समुद्री विवाद पर इजराइल और किस देश ने ऐतिहासिक फैसला किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई ये वाला भी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा, देखिए इजराइल और लेबनान, यानी कि राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन सी रहेगा क्वेश्चन नंबर नाइन का, ठीक है जी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, किस राज्य ने पहली बार मासिक मानसिक स्वास्थ्य और सामाजिक देखभाल नीति की घोषणा की है? I think ये वाला क्वेश्चन मैंने अभी कराया ना आप लोगों को, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। दसवां क्वेश्चन रिपीट हो गया आज, पहली बार रिपीट हुआ है दोस्तों हमारा क्वेश्चन, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आंसर बताइएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, टीपू एक्सप्रेस का नाम बदलकर रेल मंत्रालय ने क्या कर दिया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर बताइएगा। आ, बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया है। तो दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? वोडेयार एक्सप्रेस, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। ऑलराइट, अगला क्वेश्चन आता है, डिस्कस थ्रोअर कमलप्रीत कौर पर कितने साल का प्रतिबंध लगाया गया है? मेरे प्यारे दोस्तों बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल तीन साल के लिए इन पर दोस्तों प्रतिबंध लगाया गया है, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है थर्टीन, सेना दिवस परेड 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? इंपॉर्टेंट है भाई ये वाला भी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ये बेंगलुरु में किया जाएगा दोस्तों, यानी कि तेरहवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस वंदे भारत ट्रेन का उद्घाटन करेंगे? तो 14 का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल उन्ना दिल्ली, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा भाई क्वेश्चन नंबर 14 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, केंद्र सरकार ने एथेनॉल सब्सिडी योजना को कब तक बढ़ाया है? तो पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? बिल्कुल मार्च 2023 तक, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 15 का। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, केंद्र सरकार ने किसे जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा दोस्तों एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो 16 का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल अली मोहम्मद मागरो मागरे सॉरी दोस्तों, राइट आंसर बी रहेगा क्वेश्चन नंबर 16 का। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, हाल ही में त्रिपुरा राज्य न्यायिक अकेडमी का उद्घाटन किसने किया है? तो क्वेश्चन नंबर 17 का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? द्रौपदी मुर्मू जी ने, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, किस राज्य ने भारत के पहले कड़वावूर स्लेंडर लोरिस सेंचुरी की घोषणा की है? तो 18वें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा किसने किया दोस्तों? और देखिए जहां पर पहला वर्ड आ जाता है ना, वो क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बन जाता है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 18वें का सी राइट आंसर, तमिलनाडु में। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, कितने स्मार्टफोन एयरटेल की 5G connectivity को सपोर्ट कर पाएंगे? तो 19वें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी 116 फ़ोन। ठीक है, ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारत में कौन सा हवाई अड्डा 100% हरित ऊर्जा स्रोतों में बदल दिया गया, यानी कि ग्रीन एनर्जी में बदल दिया गया है? तो 20वें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जो कि कहाँ पर है दोस्तों? मुंबई में। तो 20वें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए रहेगा। ये तो थे हमारे 20 क्वेश्चन। अभी होमवर्क का question, question of the day और रिवीजन क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों जो होमवर्क का क्वेश्चन है, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। भारत की T twenty world cup team में किन गेंदबाजों को शामिल किया गया है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। इसका आंसर आपको कल की वीडियो में मिल जाएगा। रिवीजन क्वेश्चन जो कि हमारी कल की वीडियो से है, जो हमने कल पढ़ाया था दोस्तों, क्वेश्चन है कि कौन जल्द ही अंतरिक्ष में शूट करने वाले पहले अभिनेता होंगे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर भी आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों आज का हमारा जो क्वेश्चन ऑफ the day है कि दही का पीएच मान दोस्तों कितना होता है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर दोस्तों रहने वाला है। देखिए दही का जो पीएच मान होता है दोस्तों 4 से 5 के बीच में होता है, तो वो ऑप्शंस पे डिपेंड करता है, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा। कई बार 4.4 भी एग्जाम में आपको मिल सकता है, तो ये आपको ध्यान रखना है कि 4 से 5 के बीच में होना चाहिए ऑप्शन में। ठीक है, ये थी, अ, दोस्तों हमारी कंप्लीट वीडियो। अच्छा, कल का जो होमवर्क वाला क्वेश्चन है उसका आंसर बता देता हूँ। दूसरी संयुक्त राष्ट्र विश्व भू स्थानिक सूचना कांग्रेस भारत के किस शहर में हो रही है? तो हैदराबाद दोस्तों राइट आंसर रहेगा। ठीक है, ऑप्शन ए। तो ये थी हमारी कंप्लीट वीडियो। अगर आपको दोस्तों ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके अपने हर एक ग्रुप में, अपने हर एक दोस्त को, भाई बहन को, जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं उन तक शेयर करिए, क्योंकि 10 मिनट से कम समय में दोस्तों 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर हम रेगुलर कवर करते हैं। अगर आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन प्राप्त करने हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लेना, नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को भी ऑन कर लेना ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। मास्टर PDF Download कर लेना दोस्तों, करंट अफेयर की मास्टर PDF, जीके की मास्टर PDF या साइंस की या फिर कोई भी अदर एग्जाम के लिए। ठीक है, व्हाट्सअप नंबर या वेबसाइट से। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं कल की क्लास में।